इन दौर में रेलवे ने 50 कोच को आइसोलेशन वार्ट बनाने का फैसला लिया है और 10 कोच आइसोलेशन वार्ट बनकर तयार हो गया है कोच को आइसोलेशन वार्ड बनाने का फैसला अतियात के तोर पर लिया गया है ताकि अगर स्थिती आउट ओफ कंट्रोल होती है तो मरीजों को इन में रखा जा सकी कोरोना संकट को लेकर रेलवे ने भी कमर कसली है जिस तरह से इन दौर में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की तादाद लगातार बढ़ रही है उससे ध्यान में रखते हुए इन दौर में रेलवे कोच को आइसोलेशन वार्ड बना रही है रेलवे ने 50 कोच को आइसोलेशन वार्ड में कनवर्ड करने का लक्ष रखा है कि हम लोग अपने जो कोचों को भी isolation बार्ड में convert करें क्योंकि अगर मरीजों की तादाध बढ़ती है तो उनके लिए रखने के लिए हम लोग अपने isolation बार्ड बना रहे हैं और जो coaches है स्लिपर क्लास है और जनरल क्लास की जो coaches हैं उनको हम लोग isolation बार्ड में convert कर रहे हैं उसके तहत रतला पशिम रेलवे के रतला मंदल ने यह करीब यहां coaching डेपो है इंदौर में और डॉक्टर अमबेट कर नगर कुल मिला के 80 कोच का प्लानिंग की हुआ है 50 हम लोग इंदौर में बना रहे हैं और तीस हम डॉक्टर अमबेट कर नगर महु में बना रहे हैं हर डिब्बे के एक टॉयलेट को बाथरूम के रूप में तयार किया गया है कोच में oxygen cylinder के लिए क्लिप और bottle holder लगाए गये हैं कोच में तीन तरहा के dustbin रखे गये हैं ताकि संक्रमित कच्रे को अलग-अलग रखा जा सके साथ ही मरीजों की स्विधा के लिए लंबे हैंडल वाले नल लगाए गये हैं ताकि मरीज उसे छुवे बगएर अपनी कोहनी से ही चालू कर सके इतना ही नहीं मच्छरों से बचाओ के लिए खिड़कियों पर जालियां भी लगाई गये हैं इस कोच के अंदर जो आईशोलेशन की जो शुविधा है जो बार्ड में जो शुविधा होती है सब उसके अंदर रहेगी उसमें एक केविन के अंदर दो बैड लगाए गए हैं और वो डिसाइड करेंगे डॉक्टर की उसमें एक बंदे को रखना है या दो को रखना है त कोरोना के खलाफ सरकार युदिस्तर पर तैयारियां कर रही है अच्छी बात यह है कि सीम शुराज सिंग जोहान पूरे हालाद की खुद मौनिटरिंग कर रहे हैं लेकिन तमाम कोशिशों के बावजूद लगातार बढ़ रही मरीजों की संख्या चिंता का सबब बनी हुई है टीम न्यूज इस्टेट